अगर आपका कैश बैंक में रखा हुआ है और आप यह समझते हैं कि वो सेफ और सिक्रेट यू मस्ट बी तेंकिंग ट्वाइस क्यूंकि जो बैंक रन इस वक्त हो रहा है यूएस में इस हैपनिंग अक्रोस दो वर्ड नेट्वेस जो टेक यूके का लीडिंग बैंक है जो के रॉल बैंक और स्कॉर्टन को भी ओन करता है उसने रीसंदी अपने कस्टोमर्स को एक वर्निंग नोटिस जारी किया है और वो वर्निंग नोटिस उनकी तमाम ब्रांचेस पर डिस्पले है जिसमें वो यह कह रहे हैं कि इफ यू नीट कैश विड्रॉप विड्रॉप अच्छ पर गोड़ को यह बता रहा है वार्निग दे रहा है धैत मेंस वार्निख यह मड़ी एक एस सिंपल आस तार यह निगी कि आप जब बैंक में कोई अपना कैश टिपॉजिट करते है अपना चेक दिपॉजिट करते है यह आ इस स्पेसिकली लैंडिक नोटिद गश okay in in pure finance law perspective you are actually loaning that money to the bank or bank us payse ko किसी भी तरह भी उसका सता है they can lend it out they can uh invest into any equity markets or whatever वो पैसा आपका नहीं है बैंक के पास आपका पैसा नहीं है अगर हम सब उठके अपना-पना कैस निकलना शुरूर है इसको हम बैंकरन कहते है they don't have our money तो this is serious guys this is spreading like fire across the banking system अगर आपके पास large sum of cash है जो आपने एक बैंक में रखावाए एक बैंकिंग और्गनिशन में रखावाए जाए वो multiple branches ही क्यों now that is not safe at all उसको split करें उसको distribute करें मुल्टिबल बैंक में अगर कैनेड़ की बात करते है तो अपना पैसे एक बैंक में ना रखेंगे आपना पैसे एक बैंक में ना रखेंगे करें इसको इसको serious लिजिए और अपने cash को प्रटाइब कीजिए things are getting messy guys this banking crisis I don't think this is going to get solved in time soon this is going to further you know blow up and that could be the next financial crisis so public safety information take it serious take it what it's worth for you अगर पसंदाए वीडियो तो शेर कीज़े लाइक कीज़े और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और मैं आपसे अपनी नेक्स वीडियो में मिलता हूँ थैक्यू